हाई माई डियर एस्टुडेंट आज मैं प्रकास सर आप लोग के लिए टॉपिक लेकर आया हूँ उस टॉपिक का नाम है टौरू लेशन अाउस टॉपिक को टौरू लेशन कहते हैं पिछले वीडियो में आपको और रिप्रोडेक्शन का ताइप बताया था उसमेंच एक टॉपिक है टौरू लेशन उसमेंच एक टॉपिक क्या है टौरू लेशन एयाए छिक्षिलalt प्रोडेखशन का टाइट है तो आके टॉरुलेशन किसे कहते हैं तो मैं कहना चाहूंगा कि टॉरुलेशन मिल्कुल बडिंग के समान किरियाएं मुकूलन के समान किरियाएं ही टौरूलेशन है लेकिन इसमें और मुकूलन में अंतर होता है वह बहु कोशिकिये जीवों में होता है जबकि टौरूलेशन एक कोशिकिये जीवों में होता है अर्थात एक कोशिकिये जीवों में होने वाले मुकूलन को एक क कोष्य की जीवों में होने वाले मुकूलन को ही टौरॉलेशन कहते हैं क्या कह रहे हैं कि यूनी शेलुलर और्गेनीजम एक कोशी के जीव जीव में होने वाले किसको बडिंग को अर्थार मुकूलन को टॉरूलेशन कहते हैं ताकि टॉरूलेशन किस में होती है जिसका एक्जाम्पल में आप इस्ट इस्ट उसके पाद ओईडिया ऑफ राइजोपस ओईडिया ऑफ राइजोपस यह सब बता सकते दर्शा सकते हैं अब देखिए यह दोनों ही क्या है एक कोशिकिये जीव है जिसमें जो ओलेंगिक जनन की किरिया होती है वो कैसा होता है तो टॉरूलेशन की दुवारा होता है था मुकूलन के परकार में चुकी एक कोशिकिये जीव है तो एक कोशिकिये जी आप लोग में से किस में से किसके बारे में मैं आज explain कर दो क्या है पहला मतलब हर कोई पहला दूसरा से कोई दोस्ती नहीं अच्छे कोई बात इट इस गुर्ड चलिए तो मैं तौरूले रेशन इस्ट में ही बताता हूं सबसे पहले देखिए यह इस्ट है एक कोशिकिये होता है इसमें भैक्योल है इसको निकुलियस के अंदर रखेए इसके अलावे बहुत सारे इसमें चोटी-चोटे शिलूलर कंपोनेंट होते हैं यह आपका इस्ट है कि इसे क्या कहते हैं इस्ट कहते हैं इसमें क्या होता है बाहर की ओर कहीं शेक भाग बाहर की ओर बिर्धी करता है और बाहर की ओर बिर्धी करता है और इस भाग में वेक्योल भी बनना सुरू हो जाता है ठीक केंद्रक है केंद्रक बट कर जाना सुरू होगा अभी बटा नहीं है बटे के बटेगा वह जाएगा ठीक यह सब कंपोनेंट भी या जो बाहर की ओर बिर्धी होती है इसे ही तो-लू-ला कहते है इसे क्या कहते है तारू-ला कहते यहीं तारू-ला है अगले स्टेप में क्या होता है कि और बढ्याँ से और बढ्य कर लेता है या यौर psyche तरह से कर आए यह हां पर चmannrack भी आगया क्यंद्रक किलार अफ़न बट गया दोबहां बट गया और यह यह जो जानते हैं कि अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा कि नेक्स्ट स्टेप में यह अलग हो जाए अब यह सेप्रेट हो गया और यह सेप्रेट हो गया कि इसको भी डबल कर दिए यह सेप्रेट हो गया यह केंद्रक इसमें भी यह भिक्योल यह केंद्रक और यह जो सिलूलर कंपोनेंट है इस्ट के वह कंपोनेंट हो गए इस परकार देखिए यह जो छोटा वला उपर अलग हुआ है तोरुला जो अलग हुआ चुकि अब यह अलग हो चुका है अब इसे संतती कहते हैं इसे क्या कहते हैं संतती या पुत्री इस्ट कह सकते हैं और यह क्या हो गया जनक इस्ट जनक को पैरेंट्स कहते हैं और पुत्री को डाउटर कहते हैं संतती को डाउटर कहो गया ओफ एक्स्प्रिंग टर्म का यूज मत किजिएगा क्योंकि ओफ एक्स्प्रिंग सेक्सुल लिप्रोडेक्शन सुथपन संतानों के लिए यूज में होता है तिस परकार से आप देख रहे हैं कि इस्ट में सबसे पहले बाहर की ओर बिर्धी होती है और उसी बिर्धी को अम लोग तौरूला कहते हैं कैसे बिर्धी होती है इसमें जनन की क्रिया है जनन की क्रिया है जनन की क्रिया काता है इसमें जनन के लिए ही इसका जब यह मैच्यूर हो जाता है न और अनुकूल जब प्रिष्टितिया आती है भोजन मगेरा मताबन यह कर्णिशन जब अनुकूल होती है तो यह क्या करता है बाहर को बिर्धी क तुम बोलाई कैसी होती है तुम बता रहा हूं कि मेंब्रेन बाहर की ओड़ जाती है तब काता है कैसी होता है ते ही इन कहेंगे के कपार को दिवाल पर दे मारो और देखना फुट गया फुट गया नहीं फुटेगा तो यह जो गुलवरा निकल जाएगा समझ जाना लेकिन तुम भूब कुछ किया है तुम भूब कुछ कीया है और आदमी चला लेका नहीं होगा कपार फोड़ लेगा बक्चा नहीं होने वाली है इसलिए धियान रखना ये केवल एक क्वश्के जी वो इश्ट के लिए यह क्या आगे का जो निकलता है उसे टौरूला कहते हैं और केंद्रक का यहां पर डिविजन शुरू रहता है और केंद्रक क्या होता है दो भागों में बढ़ जाता है तो एक क्या होता है बाहर की भीड़ी वाले भाग में जाता है और दूसरा नीचे वाले जनक जो भाग है उसी में रहा जाता है और धीरे धीरे यह संकुचित होत ने हैं ऑन पोछीब में रएक हैता है कि यह संतती और यह जनक बनता है है और आप लोग जो अथेंटिक सवाल था यहां पलेबह पूछाव जैने ने के सवाल यह था कि यहां पर वी एके जिनक से दो बन रहे हैं है यह प्रश्ट किया जीव शे अर्थात एक एक को शीकिये जीव से दो जीव का निर्मान होता है तो कह सकते हूं सर जिसे भी बाइंडरी फीजन क्यों नहीं कियो नहीं कर दिये जिसे आप तौरूलेशन कह रहे हैं यह सबाल करते थी ऑथेंटिक है God थेक तो मैं उसका जवाब दे देता हूं अप लोगोंने नहीं क्या फिर भी मैं जवाब देता हूं जिए बाईंडी फीजन में क्या होता है इक्वाल डिविजन स्वाइटि होता है फीजन का अतात पर यह इस कॉल डिवीजन बट यह अनिकवल डिवीजन हो रहा है अजलनली बंलाबर मैं जनक कोन आरह भा झिर को या जोनकर थी बंबाबर बंथया कि लेकिन इसमे एक चोटा और एक पर्छाथ के अधार य दॉ750 आउनल इस्टा फंट्र में संतर रहे मिशन जनक क्या हो जाता है समाप्त हो जाता है तिस तरह से आप डिफाइन कर सकते हो टॉरूलेशन को और अभी तक भी आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो अब तो यूट्यूब चैनल मेरा बाइलो जी अप परकास सरेपी को सस्क्राइब किजिए और मैं इसी तरह से अपिक और आसान सब्दों आसान तरीकोश आपके बीच लाता रहूंगा अगले वीडियो तक के लिए धन्यवाद